सत्ता के महासमर में आज बात प्रतापगढ़ जिले के धरियावद विधानसभा क्षेत्र की होगी। धरियावद एसटी की रिजर्व सीट है। इस क्षेत्र में मीणा समुदाय के वोटरों की तादाद काफी ज्यादा है, लेकिन इस सीट पर राजनीतिक समीकरण बेहद दिलचस्प रहता है। इस सीट पर हर चुनाव में पार्टियां बदलती रही है। बीजेपी के गौतम लाल मीणा धरियावद के स्थानीय विधायक हैं। अगले आधे घंटे में हम आपको विधानसभा क्षेत्र की वर्तमान राजनीति से लेकर विकास के दावे, वादे और समस्याओं की पड़ताल करेंगे, मगर उससे पहले एक नजर जान लेते हैं धरियावद विधानसभा क्षेत्र के बारे में।
प्रतापगढ़ का धरियावद विधानसभा क्षेत्र उदयपुर जिले के दो कस्बे झल्लार और लसाड़िया को साथ लेकर बना है। परिसीमन के पहले यह लसाड़िया विधानसभा क्षेत्र के तौर पर जाना जाता था। इस विधानसभा क्षेत्र में धरियावद, झल्लारा और लसाड़िया के कुल 102 ग्राम पंचायतें आती हैं। ये पूरा क्षेत्र अनुसूचित जनजाति बहुल इलाका है, लिहाजा इसे टीएसपी क्षेत्र में शामिल किया गया है। पहाड़ों और नदियों की गोद में बसा ये इलाका घना और बेहद खूबसूरत वन क्षेत्र है। प्रदेश का मशहूर सीता माता वन अभ्यारण्य यही है। इस अभ्यारण्य में न सिर्फ उड़न गिलहरी पाई जाती है, बल्कि तेंदुए, चीतल, चौसिंगा, भेड़िए समेत अनेक प्रजातियों के वन्यजीव और पक्षी पाए जाते हैं। प्राकृतिक खूबसूरती और संसाधनों के लिहाज से ये क्षेत्र बेहद समृद्ध है। यहाँ की जाखम नदी, माही नदी, करमोई नदी, सुकली नदी फसलों के पैदावार में काफी मददगार साबित होती हैं, जिससे इलाके में खुशहाली बनी रहती है। संजय जैन के साथ प्रवेश परदेश, जी मीडिया, धरियावद।
धरियावद यहां का राजनीतिक समीकरण बेहद दिलचस्प है। हर चुनाव में सीट पर फेरबदल होता ही रहा है और यही वजह है कि सीट पर मतदाताओं का आकलन मुश्किल से होता है। एक नजर धरियावद की जाति और सियासी समीकरण पर डालते हैं।
धरियावद विधानसभा क्षेत्र राजनीतिक रूप से बेहद सक्रिय रहा है। यहाँ के मौजूदा विधायक बीजेपी से हैं। विधायक गौतम लाल मीणा की पहचान शालीन और शांत नेता के तौर पर होती है। पूरे इलाके पर उनकी मजबूत पकड़ मानी जाती है। खास तौर पर जिस बिरादरी से वे आते हैं उसमें उनकी अच्छी पैठ है। धरियावद विधानसभा क्षेत्र में तकरीबन 2,27,000 मतदाता हैं, जिनमें 1,55,000 मीणा, 13,000 अनुसूचित जाति, 18,000 राजपूत, 4,000 ब्राह्मण, 9,000 जैन, 3,000 मुस्लिम। राजनीतिक रस्साकसी की बात करें तो यहाँ बीजेपी और कांग्रेस के बीच ही मुकाबला रहता है। तीसरे किसी भी दल का वजूद ना के बराबर है। चुनावी इतिहास पर नजर डालें तो यहाँ हर बार फेरबदल होता आया है। यहाँ कभी बीजेपी तो कभी कांग्रेस के सिर जीत का सेहरा बंधा है। मौजूदा विधायक गौतम लाल मीणा बीजेपी के हैं, जिन्होंने 2013 में कांग्रेस के नागराज मीणा को लगभग 7,000 वोटों से हराया था। वहीं 2008 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के नंगराज मीणा ने गौतम लाल मीणा को करीब 17,000 वोटों से शिकस्त दी थी। संजय जैन के साथ प्रवेश प्रदेश, जी मीडिया, धरियावद।
धरियावद में विधायक के प्रयास से इलाकों की तस्वीर बहुत हद तक बदली है, लेकिन सड़क, कृषि मंडी और स्कूलों में शिक्षकों की कमी कुछ ऐसी समस्याएं हैं जो इस बार के चुनाव में अहम मुद्दा बन सकते हैं।
धरियावद विधानसभा क्षेत्र में विकास के कई काम हुए हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जिसे यहाँ के लोग मुद्दे के तौर पर देखते हैं। लोगों की नजर में जो मुख्य मुद्दे हैं उनमें धरियावद को नगरपालिका बनाना, कृषि मंडी बनवाना, झल्लार में सरकारी कॉलेज खोलना, प्रतापगढ़, पारसोला, मुंगाणा समेत इलाके की प्रमुख सड़कों का रखरखाव, सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की संख्या में बढ़ोतरी और किसानों की कर्ज माफी शामिल है।
विधानसभा क्षेत्र धरियावद से बोल रहा हूँ मैं। धरियावद जो कॉलेज स्वीकृत हुआ है, इसे कांग्रेस कार्यकाल में स्वीकृत हुआ है और इस कॉलेज में जो 5 वर्ष पूर्ण होने आए, 5 वर्ष पूर्ण हो चुके हैं, लेकिन इस कॉलेज का कार्य अभी तक पूर्ण नहीं हुआ है। और ये पूरी तरह से सरकार हमारे साथ धोखा कर रही है। आदिवासी क्षेत्र में जो कॉलेजें खुली हैं उनके साथ धोखा कर रही है, क्योंकि ये पढ़ाना नहीं चाहते हैं, इसलिए इन सरकार का ऊपर से लेकर नीचे तक सरकार बनी रही है। तो इन आदिवासी क्षेत्र में जो कॉलेज बना है अभी तक उनमें पूरा स्टाफ नहीं है।
अवध विधानसभा क्षेत्र में नगर पालिका नहीं है, कृषि मंडी नहीं है, जिससे काश्तकार अनाज के लिए इधर उधर भटकते फिरते हैं। और अहमदाबाद मोडासा जाने के लिए रोडवेज बसों की व्यवस्था नहीं है बराबर, जिससे पेशेंट जाने में असुविधा महसूस करते हैं। मुंगाने के अंदर भी हॉस्पिटल पास हुआ हुआ है और अभी तक आज दिन तक उसका उद्घाटन नहीं हुआ है।
कृषि मंडी नहीं होने के कारण काफ़ी ग्रामीणों को काफ़ी समस्या से जूझना पड़ रहा है और मुंगाना कस्बा धरियावद तहसील के अंतर्गत आता है। यहाँ पे काफ़ी दिनों से सड़कें का निर्माण नहीं हुआ है।
धरियावद में सिंचाई के संसाधन होने से फसलों की पैदावार उम्दा होती है, लेकिन मंडी नहीं होने से किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए दूर जाना पड़ता है।
धरियावद विधानसभा क्षेत्र की सबसे बड़ी समस्या कृषि उपज मंडी है। कृषि उपज मंडी खुल जाती है तो आम किसानों को फायदा मिलेगा और उचित मूल्य भी मिलेगा।
कृषि उपज मंडी नहीं होने की वजह से किसान परेशान है, दर दर भटकना पड़ता है।
इसके अलावा यहाँ के राजकीय कॉलेज अभी भी अस्थायी भवन में चल रहा है, जबकि नया भवन बनकर तैयार है। इसे लेकर लोगों में नाराजगी है।
और कॉलेज में वहाँ भी बनाया है तो उसमें आधा अधूरा काम चला है, 10 दिन रुकता है और वापस एक महीना तक बंद रहता है, चलता है 5 दिन वापस बंद रहता है और उसका भी ठेकेदार भी कुछ काम नहीं कर रहा है। अभी तक हमारा कॉलेज अभी तक शुरू नहीं हुआ। मैं पढ़ते हुए आज 3 साल पूरे हो गए, पर अभी तक कॉलेज हमारी सुचारू रूप से चालू नहीं हुई। और लेक्चरर की बहुत बड़ी समस्या है, लड़के आ रहे हैं पर जा रहे हैं, उसमें मतलब लेक्चरर है नहीं, देखते हैं, वो बहुत बड़ी समस्या है हमारी।
हालांकि कुछ लोगों का कहना है कि इलाके में विकास के अनेक काम हुए हैं और विकास के काम का यह सिलसिला जारी रहना चाहिए।
बहुत बढ़िया काम हुआ सर। हमारे हर गली में मोहल्ला में गौरव रोड भी है अच्छे लेकिन विकास के काम में मनुखों को व्यक्तिगत काम भी बहुत बढ़िया मिले। और इंदिरा आवास में देखो, सवास में देखो, हर गली गली में रोड, सीसी रोड भी बने और ये बांध वाला भी काम अच्छे हुआ। लेकिन काम सबसे सरकार से अच्छे काम अभी इस विधानसभा में हमारा काम बहुत बढ़िया हुआ।
कई लोगों ने प्रधानमंत्री आवास योजना से घर पाने में खुशी जाहिर की, तो कुछ लोगों ने उज्ज्वला योजना और स्वच्छता मिशन के तहत मिले शौचालय को लेकर सरकार की तारीफ की।
केंद्र सरकार में उज्ज्वला योजना से सभी महिलाओं को गैस मिल रहा है। प्रधानमंत्री द्वारा इंदिरा आवास में 1.5 लाख रुपए दिए जा रहे हैं, जिससे सारी जनता खुश है और सबके मकान पक्के मकान मिल रहे हैं।
अभी जो ये आवास योजना का पैसा आता है वो हमारे पास तुरंत मैसेज आ जाता है कि हमको पता चल जाता है कि वास्तविक में कि अपना खाते में पैसे आ गए। पहले लोग क्या थे कि हम पता ही नहीं चलता कि जैसे कि आवास योजना का पैसा आया कि नहीं आया, पता ही नहीं चलता। लोगों ने चेक बना के दिया, वो लिया। अब ऐसा नहीं रहा है।
कुल मिलाकर धरियावद विधानसभा क्षेत्र में विकास के दावों में सच्चाई नजर आ रही है। हालांकि कुछ मामलों में विकास की अब भी दरकार है। संजय जैन के साथ प्रवेश परदेश, जी मीडिया, धरियावद।
धरियावद में वैसे बीजेपी विधायक ने विकास के तमाम काम किए हैं। ज्यादातर लोग विधायक के विकास के कामों से खुश ही नजर आते हैं, लेकिन धरियावद में कृषि मंडी और नगरपालिका का अब तक नहीं बन पाना लोगों को कचोट सा रहा है।
धरियावद विधानसभा क्षेत्र टीएसपी इलाके में आता है, लिहाजा सरकार ने इस इलाके के विकास के लिए खास ध्यान रखा और दिल खोलकर पैसे खर्च किए। पूरे इलाके में विकास के कई काम हुए हैं। मुख्य रूप से 32 करोड़ रुपए की लागत से तालाब और एनीकट बनाए गए। मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना के तहत किए गए कामों की वजह से इलाके के जल स्तर में बढ़ोतरी हुई है। पूरे विधानसभा क्षेत्र के 100 से ज्यादा गांवों में सड़कें बनवाई गई हैं, जिससे लोगों को काफी राहत मिली है।
सभी पंचायतों का सर्वांगीण विकास हो रहा है। माननीय विधायक जी सभी पंचायतों का निष्पक्ष भाव से अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं। और हमारे मुंगाना बेल्ट की एक बहुत लंबित मांग थी, पास्टिन नाका की जो नहरें निकाली जाए, वो भी माननीय विधायक महोदय और माननीय टाडा मंत्री नंदलाल जी दोनों के कर कमलों द्वारा नहरें चालू करवा दी है और वो भी मांग बढ़िया कर दी है। माननीय विधायक महोदय ने सभी पंचायतों में, सभी गांवों में गौरव पथ बनवा दिए हैं और आज पूरी पंचायत समिति, पूरी विधानसभा क्षेत्र में सभी ढाणियों में राजस्थान सरकार की ओर से माननीय विधायक जी ने पहल करी और सभी विद्युतीकरण हो गए हैं और सभी का काम बहुत बढ़िया चल रहा है।
धरियावद विधानसभा क्षेत्र के तकरीबन हर गांव में बिजली पहुंच गई है। गांव में रोशनी पहुंचने से लोगों के जीवन स्तर में सुधार आया है। जाखम नदी की पुरानी नहरों का 100 करोड़ से भी ज्यादा की लागत से जीर्णोद्धार का काम हो रहा है। नई नहरों को बनाने का भी काम जोर शोर से जारी है।
छोटे छोटे एनिकट, छोटे से नाड़ी अच्छी बनी है। मुंगाना में भी पांचली नाका का हमारे विधायक जी ने अभी बहुत करोड़ों रुपयों का पास किया है, उसकी भी नहरें शुरू होगी। तो ये हमारे उधर मुंगाना बेल्ट के लोगों के लिए पानी की सिंचाई के उपलब्ध अच्छा रहेगा, सिंचाई के काम में किसानों को फायदा मिलेगा।
जनजाति विकास विभाग ने भी कई सौगातें दी हैं। राज्य सरकार की योजनाओं का भी प्रभावी क्रियान्वयन हुआ है। सरकारी बैंकों ने सैकड़ों किसानों का कर्ज माफ किया। भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना से गरीबों को मुफ्त इलाज मिल रहा है। क्षेत्र की लड़कियां राजश्री योजना का लाभ ले रही हैं। श्रमिक कार्ड से मजदूरों को भी काफी फायदा हुआ है।
मैं गौतम भाई को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, उसका बहुत बहुत आभारी हूँ। और हमारा गांव में बहुत काम किया, कोई इंदिरा आवास है, कोई भामाशाह कार्ड है, कोई क्या है। <coughs> सब काम दिया हमको, कोई ऐसी सरकार नहीं है हम उसके पीछे हैं। सब योजना हमको हमने हाथों हाथ दिया।
राज्य सरकार के द्वारा किए गए काम में भामाशाह योजना से हर परिवार को अगर बीमार होने पर कम से कम 3.5 लाख रुपए तक फ्री में इलाज करवाया जाता है।
हालांकि विपक्ष के नेताओं का आरोप है कि सरकार धरियावद विधानसभा क्षेत्र में विकास को लेकर फ्लॉप साबित हुई है।
राजस्थान में जिस बहुमत के साथ में ये सरकार आई, जनता की बहुत बड़ी अपेक्षा थी, पर इतना बहुमत होने के बावजूद भी जनता को जो राहत देनी चाहिए थी वो कुछ भी नहीं दे पाए, बिल्कुल नकारा साबित हुई है।
धरियावद के लोगों के मन में नगरपालिका ना बनने और कृषि मंडी नहीं होने की टीस है।
जब वसुंधरा जी की यात्रा यहाँ संकल्प यात्रा में आई थी तो उन्होंने कहा था कि धरियावद के अंदर मैं नगर पालिका खोलूंगी और यहाँ पर आपके एक भी खड्डे नहीं रहेंगे, नगर पालिका खोली जाएगी। लेकिन इन बड़े बड़े मुद्दों को बिल्कुल गौण कर दिया।
धरियावद में विधायक ने विकास के तमाम दावे किए हैं। नगरपालिका और कृषि मंडी बनाने जैसे बड़े वायदे अब भी अधूरे हैं। संजय जैन के साथ प्रवेश परदेश, जी मीडिया, धरियावद।
एक तरफ स्थानीय विधायक क्षेत्र में विकास कामों को लेकर तमाम उपलब्धियां गिना रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ विपक्ष विकास के दावों को खोखला बता रही है। विपक्षी नेताओं का कहना है कि विधायक ने जितने वादे किए थे वो सारे अधूरे ही हैं।
आगामी चुनाव को लेकर धरियावद में भी सियासी बिसात बिछ चुकी है। एक तरफ वर्तमान विधायक क्षेत्र में विकास कामों को लेकर तमाम उपलब्धियां गिना रहे हैं, वहीं विपक्ष बीजेपी पर वादा खिलाफी का आरोप लगा रही है। कांग्रेस नेता का कहना है कि धरियावद को नगरपालिका बनाना और कृषि मंडी बनाने का वायदा आज भी अधूरा है। कांग्रेसी नेताओं ने कॉलेज में शिक्षकों की कमी और अस्पताल और सड़क के मुद्दे पर भी विधायक और सरकार को घेरा।
कृषि मंडी जो यहाँ पर नहरी क्षेत्र है और इस यहाँ इतनी पैदावार होती है कि किसानों को बेचने के लिए बड़ी समस्या आती है, दर दर की ठोकरें खाने पड़ते हैं, उचित मूल्य उनको नहीं मिलता है, हर जिन्स पे उनको बड़ी समस्याएं आती है। कृषि मंडी के लिए मैं आपको बताऊंगा कि कोर्ट के अंदर था, अगर ये 5 साल के अंदर इसको बैठ के कुछ मसला निकाल के इसको करते तो ये कृषि मंडी चालू हो सकती थी, दूसरी जगह करते तो चालू हो जाती। कॉलेज हमने शुरू किया था 2012 के अंदर और आज तक ये कॉलेज नई बिल्डिंग में नहीं ले जा पाए हैं और फैकल्टी के नाम की एक प्रिंसिपल और एक फैकल्टी है, इसके अलावा पूरा कॉलेज एक दो लेक्चरर के भरोसे चल रहा है। फैकल्टी तक ये 5 साल के अंदर नहीं लेके आए और ना उस कॉलेज के अंदर विस्थापित कर पाए। सड़कों की हालत तो आप देख लो, हमने जो सड़क करी थी उसके बाद में उन्होंने गड्ढे भरने का काम भी ये नहीं कर पाए हैं। ये स्थिति है। सड़क तो चारों तरफ आप सड़कों की हालत बड़ी ख़राब है।
4.5 साल हो गए हैं। विकास नाम की धरियावद विधानसभा क्षेत्र के अंदर अपन कोई बात कर ही नहीं सकते हैं। जहाँ तक रोडों का सवाल है, यहाँ रोड नहीं, नाम मात्र के रोड रहे हैं। पूरे विधानसभा क्षेत्र के अंदर खाली घोषणा ही बन के रह गई है। गाड़ी वाहन चलना तो बहुत दूर की बात है। यहाँ के रोड बहुत टूटे हुए हैं। पूरे विधानसभा क्षेत्र के अंदर इतने रोड टूटे हुए हैं, अगर कोई महिला डिलीवरी के लिए हॉस्पिटल जाए तो उसको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं है। इस इतने रोड टूटे हुए हैं कि उसकी डिलीवरी भी अगर रास्ते में हो जाए।
एक तरफ कांग्रेसी नेता विधायक पर वादा खिलाफी का आरोप लगा रहे हैं, वहीं बीजेपी नेताओं का कहना है कि बीजेपी सरकार के कार्यकाल में धरियावद का काफी विकास हुआ है। बीजेपी नेताओं का दावा है कि हर गांव में विकास हुआ है, कई स्कूलों को क्रमोन्नत किया गया है। स्कूलों में यहां 85% पद भरे जा चुके हैं। अस्पतालों में भी चिकित्सकों की नियुक्ति की गई है।
जब से हमारे विधायक गौतम लाल जी मीणा धरियावद विधानसभा क्षेत्र से बने हैं और मुख्यमंत्री हमारे वसुंधरा राजे सिंधिया जी बने, हमारे यहाँ घर घर में, हर घर में विकास हुआ है, हर पंचायत में विकास हुआ है। और सबसे बड़ी बात, स्कूलों में 80-85% तक हमारे प्रिंसिपल और अध्यापक की कमी थी, उसको पूरी की है। और हर हॉस्पिटल में अच्छी सुविधा हुई है। जैसे धरियावद में कई सालों से मांग थी लेडीज डॉक्टर की, जो हमारे विधायक जी के कर कमलों द्वारा और वसुंधरा जी ने सुनकर यहाँ पे ये पूरी की। अभी 2 महिला चिकित्सक है और पूरा चिकित्सक है।
हमारे क्षेत्र में 2013 से जब माननीय गौतम जी विधायक बने तब से लेके अभी तक हमारे क्षेत्र में बहुत सारे विकास हुए। प्रत्येक ग्राम पंचायत को हमने गौरव पथ से जोड़ा, चाहे वो किसी भी पूरी विधानसभा में पूरे धरियावद मंडल, लसाड़िया मंडल और झल्लारा मंडल, सब ग्राम पंचायतों को हमने गौरव पथ से जोड़ा है। और इसी के आगे अगर हम बात करें तो प्रत्येक प्राथमिक विद्यालय को हमने क्रमोन्नत करके वहाँ पर स्टाफ की सुविधा जो पिछले कई सालों से कांग्रेस के राज से वहाँ पर प्रधान अध्यापक और शिक्षकों की कमी थी, तो हमारे पूरी विधानसभा में हमने उनको 100% कोशिश पूरी की और सबको प्रधान अध्यापक लगाए। और हमारे क्षेत्र में किसानों के लिए ग्रामीण क्षेत्र है तो जंगलों में जो कटाई के लिए जाते हैं उनके लिए 25,000 रुपये का जो जुर्माना था, माननीय वसुंधरा जी ने उसको 500 रुपये किया। और हमारे क्षेत्र में ट्राइबल एरिया है, किसानों के लिए बहुत सुविधाएं दी गई। ग्रामीण क्षेत्र से लोग इलाज करवाने के लिए उदयपुर जाते थे, उनको प्राइवेट हॉस्पिटलों में भामाशाह योजना से जोड़कर सबको फ्री में इलाज कराने के लिए, चाहे वो पैसिफिक हॉस्पिटल हो, गीतांजलि हॉस्पिटल हो, अमेरिकन हॉस्पिटल हो, चाहे एमबी हॉस्पिटल हो, सब में सुविधा दी गई है।
हमारे विधायक द्वारा जो स्कूलें हमारी जो 10वीं की थी उसको क्रमोन्नत करवा के 12वीं तक करवाई और विद्यालय में जो स्टाफ नहीं था वो स्टाफ भी भरपूर करा दिया। हॉस्पिटलों को PHC को आदर्श में कन्वर्ट करवा के वहाँ भी डॉक्टरों को भरमार डॉक्टर हैं हमारे पास में और सरकार की तरफ से हमारे को सारी सुविधा उपलब्ध कराई गई है।
धरियावद विधानसभा का चुनाव इस बार बेहद दिलचस्प होने वाला है। एक तरफ बीजेपी ने वर्तमान विधायक गौतम लाल मीणा है, तो वहीं दूसरी ओर कांग्रेस के नंगराज मीणा है। वहीं अभी से दोनों पार्टियों के नेता चुनावी जीत का दावा करने लगे हैं।
चुनावी साल में वोटरों को अपने पाले में करने के लिए धरियावद में भी सियासी बिसात बिछनी शुरू हो गई है। सभी दलों के नेता एक बार फिर लोगों को विकास का सपना दिखाकर अपने अपने पाले में करने में लगे हैं। धरियावद में मुख्य मुकाबला बीजेपी और कांग्रेस के बीच ही होने वाला है। कांग्रेस के संभावित उम्मीदवार और पूर्व विधायक नंगराज मीणा सरकार के विकास के दावों को खोखला बताकर सरकार की नाकामी बताने में लगे हैं। कांग्रेस नेताओं का दावा है कि इस बार के चुनाव में उनकी पार्टी ही जीत दर्ज करेगी।
पिछले 4.75 साल पहले राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार बनी, उन्होंने बहुत बड़े बड़े वादे किए थे और वादे ऐसे किए थे कि तुमको सब कुछ हम दे देंगे, प्रतिवर्ष 2 लाख लोगों को रोजगार देंगे, नौकरी देंगे और महंगाई कम करेंगे, टैक्स में राहत देंगे। नरेगा, विशेष करके जो नरेगा योजना थी गरीबों के उत्थान की, उसको भी बंद कर दिया। और रोजगार देना, नौकरी देना तो कहीं की बात है, जो हमारे विद्यार्थी मित्र काम पे लगे हुए थे उनको ही घर भेज दिया। ये सरकार पिछले 3.75 साल में 5 साल होने आए हैं, नाकाम साबित हुई है और जनता, राजस्थान की जनता और विशेष करके धरियावद की जनता इस सरकार को उखाड़ फेंकने में पूरी तरह से तैयार खड़ी है।
ने अपना मानस बदल लिया है। हमने मेरा बूथ मेरा गौरव कार्यक्रम किया, उसके अंदर काफ़ी अच्छी लोगों ने भागीदारी ली। अभी 20 तारीख को राहुल गांधी की सागवाड़ा के अंदर मीटिंग थी, 2 से 2.5 लाख पब्लिक अगर वहाँ थी, तो लोगों ने अपना मानस बदल लिया है कि सरकार को हम बदलेंगे और इस बार सरकार भारतीय जनता पार्टी को वापस वोट देने वाले नहीं है, क्योंकि बहुत त्रस्त हो चुके हैं।
एक तरफ कांग्रेस उम्मीदवार अभी से चुनाव में जीत के सपने देख रहे हैं, वहीं स्थानीय विधायक गौतम लाल मीणा विकास के दम पर एक बार फिर चुनावी मैदान में कूदने को तैयार हैं। विधायक का कहना है कि उन्होंने अपने क्षेत्र में विकास के तमाम काम किए हैं, जिससे जनता खुश है। बीजेपी नेता भी विधायक के साथ कदम से कदम मिलाकर साथ देने को तैयार हैं।
2013 से अब तक जो मेरे विधानसभा में जितना विकास का काम हुआ दिखा है, पिछले शायद 50 साल में भी नहीं हुआ इतना विकास का काम हुआ है। काम को आपको गिनती शुरू करें, सुबह से शाम तक भी हम गिना नहीं पाते। जो भी सरकार की योजना है उसका लाभ गांव तक पहुंचने का काम किया है। अब विपक्ष है वो तो अपना काम करे, लेकिन वास्तविक जो धरातल पे है जो लोगों को फायदा मिला है, जनता का रुझान आपने।